हे गाईज आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आज के स्कूल और आसम गैजट से भरे वीडियो में दोस्तों क्या आपने कभी एक ऐसी वाच यानी की घड़ी देखी है जिसमें से आग निकलती हो और क्या आपने कैसे ये बर्ट्स देखे हैं जो किसी लाइटर के तरह दिखाई देते हो नहीं न, वेल तो आज आप देखेंगे दस ऐसे अजीबो गरीब गैजट से जो आपके होश उड़ा ही देंगे वेल तो फिर देखते रहिए वीडियो को भी ना स्किप किया आखिर तक ताकि आपसे कोई भी गैजट मिस न हो पाए चलिए तो फिर बढ़ते हैं आज के इस वीडियो के और तो इसे के साथ बढ़ते हैं अपने आज के पहले गैजट की तरफ जिसका नाम है बूमर रैंग दोस्तों ये एक फ्लाइंग डिस्क है जिसे बच्चों के साथ साथ बड़े भी इंज्वाई कर सकते हैं बात करें इसकी बेड कॉलिटी की तो इसमें 360 डिगर LED लाइट से लगी हुई है जिससे ना सिर्फ आप दिन में ही बलकि इसे रात में भी आप अपने दोस्तों के साथ इसका मज़ा ले सकते हैं बाइदवे मेरा सजेशन है रात में ही खेलना यार बहुत मज़ा आएगा और गाइज इसमें एक्जाक्ट रेटेनिंग के एक ऐसे टेकनोलजी का इस्तेमाल किया गया है जिसकी वज़ेश से जब आप इस डिसक को फेकेंगे तो यह डिसक आपके पास वापिस आजाएगी साथ याप इस आलग-अलग स्टाइल में फ्लाइंग डिसक को कैच कर अपने स्वाग को भी मैंटेन कर सकते हो और गाईज इस फ्लाइंग डिस से आप अलग-अलग गेम्स जैसे की गोएला गेम्स, तब बलून चैलेंज, दब बॉलिंग बैटल के मज़े ले सकते हो तो गाईज है ना एकदम धमा कितार गेम ऐसे आप कनेक्टर दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कई सारे स्मार्टफोन कमपनी इस चार्जिंग केबल को कितना छोटा करती जा रही है और आप तो कोई चार्जर ही नहीं देते अब मान लीजे आपने फोन को चार्जिंग में लगाया हुआ है और कोई अर्जर्ट कॉल आ गई तो आपके पास दो ही आप्शन होंगे या तो आप चार्जिंग केबल निकालो या फिर ऐसे ही लटक के बात करो जिसमें दोनों में चार्जिंग जैक डामेज हो जाता है तो गाईस ऐसे सिचुएशन में ये ऐसा आप कनेक्टर आपके काफी काम आ सकता है वैल इसमें आपको दो पार्ट्स मिलते हैं एक आपके चार्जिंग जैक में फिट हो जाता है जिससे आप ये भी पता लगा सकते हैं कि करंट आ रहा है या नहीं बागी इसकी बिल्ड कॉलिटी पे है एकदम बढ़िया दोस्तों इस महेंगाई में पेट्रोल का खर्चा उठाना काफी मुश्किल हो गया है और वैसे भी हमें इलक्टरिक वेकल का यूज़ ज्यादा ही करना चाहिए बट अब बात आती है कि उसमें भी खर्चा काफी होगा लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों क्योंकि अब आच चुकी है स्प्लैच स्कूटर जिसे यूज़ करने के बाद आपको कोई मिल गया वाले रोहित यानि के रितिक रोशन वाली फीलिंग मिल जाएगी वो भी यही वाले स्कूटर चलाते चलाते अब अगर बात करें इसकी वाकिंग की तो इसमें हाइली ग्रिप्ड टायर्स लगे होते हैं जो रोड के किसी भी कंडिशन में एक स्मूध राइट देंगे आपको इसके मोटर और ब्रेक्स, स्टेप, स्लोपस या अचानक स्कूटर को रोकने के लिए आप्टिमम एकसलेरेशन प्रोवाइड करते हैं प्लैच आपको 28 माइल यानि कि 48 किलोमेटर पर आर की स्पीड से कहीं भी ले जा सकता है इसके अलावा एक चार्ज पर ये आपको 55 to 60 किलोमेटर की दूरी तक ले जा सकती है बाकी इसमें और भी मज़ेदार फीचर सेंचे से कि आप इसे फिंगर प्रिंट से अनलोक या लॉक कर पाएंगे और अगर स्कूटर डिस बैलेंस हो रही है तो ये आपको अलर्ट भी दे देगा और सबसे मज़े की बात तो ये है कि आप इसे सिर्फ 10 सेकेंड में ही इसे फोल्ड करके आप आसान से इसे कैरी कर सकते हो स्पीरो कार दोस्तों आप लोगोंने बचपन में रिमोट कार तो खूट चलाई होगी और अभी भी चलाते ही होगे बस फर्क यही है कि आप रियल ट्वाई कार की जगा एसपाल नाइन और नीड फॉर स्पीड की वर्चुल कार्स ने ले रखी है खैर तो अभी आपको ज़्यादा एक्जामपल से नहीं देते हुए आपको इसके बारे में बताते हैं यह कार ऐसे है कि इसे एक बार यूज करने के बाद आप इसके दिवाने ही हो जाएंगे क्योंकि इसे इस तरह से डिजाइन किया गया है जिसमें विंडशिल्ड की जगा आँखे लगी होती है जिसे कि यह काफी अमेजिंग लगती है और यह थोड़ा बहुत डांस भी कर सकती है कूल डिजाइन के साथ वाइलेस ब्लोटोट से ऑपरेट की जाने वाली यह कार जो डिजने करेक्टर से मिलती जुलती है कमाल की दिखने वाली यह कार रिचार्जबल बैटरी पर चलती है जो एक घंटे की चार्जिंग पर आपको पूरे 40-45 मिन्टों तक का मज़ा करवाईगी मज़े की बात तो यह है कि आप इसे अपने स्मार्टफोन से भी आपरेट कर पाएंगे ग्रैफ स्टार साइरे सेबर्ड्स दोस्तों अगर आप गेमर हैं ट्रैवलर हैं स्टूडेंट हैं या मेरी तरह कॉंटेंट क्रेटर हैं तो आपके पास एबर्ड जरूर होना ही चाहिए क्योंकि हम आपको बताते हैं सबसे पहले इसके लुक की बात करते हैं तो भाई साब किया ही कहना इसका चार्जिंग केस और खुद आपको एकदम नेक्स लेवल की फीलिंग देने वाले हैं और अगर बिल्ट कॉलिटी की बात करें तो इसके चार्जिंग केस को जिंक अलोई से बनाया गया है तो मतलब स्क्रैच से चुटी मिल जाएगी आपको बागी वाटर्प्रिफ तो है ही ये सब तो ठीक है लेकिन अब बात आती है इसका वोकिंग और बागी सब कैसा है तो इसके अंदर 7.2 मिली मीटर का डाइनेमिक ड्राइवर मौझूद है जो आपके हड्डियों में बेस प्रोड्यूस करता है जिसका मज़ा आप अलग-अलग लेवल्स पर ले सकते हैं चाहे वो हाई हो लो हो या इनके बीच में बागी हर एरबर्ड के तरह इसमें भी आपको वाइस एसिस्टेंट, वन टैब कॉल आंसर और एक्टिव नॉइस कैंसलेशन जैसे सारे चीज़ें मिल जाएंगी इसकी बैटरी एकदम लाज जवाब है आपको 24 अवर्स का बैक अप दे देगी सील वैक्स क्या आपकी व्यादत है कोई चीज़ को आदा खाने के बाद उसे रख देने की या फिर आप ट्रैविलिंग वगरा करते रहते हैं और आपको बाहर खाने का उतना शौक नहीं है अगर ऐसा है तो ये गैजट सिर्फ आप के लिए ही बना हुआ है वैसे नाम है इसका सील वैक्स और आपने नाम के एसाब से इसका काम भी बिल्कुल इसी तरह का है अगर इसके यूसेज की बात करें तो आप इसके हल्प से किसी भी इटेवल आइटेम को पैक करके लॉंग टाइम के लिए स्टोर कर सकते हैं क्योंकि गाइस क्या होता है जब कोई खाने का सामान ज्यादा देर तक ओपन रहता है तो वो खराब हो जाता है तो उसी खाने को आप खराब होने से बचा सकते हैं इससे सील वैक्स के मदद से इसकी working के अगर बात करें तो इसमें आपको एक device और एक polybag मिलता है जब भी आपको कोई सामान स्टोर करना है तो बस आप उसको polybag में रख देना है जिसके बाद seal wax device को आप अपने phone से charging hub में connect कर आप उस polythene की सारी हवा निकाल सकते हैं जिससे आपका खाना होता है एकदम safe night birds guys क्या आपकी भी रातों की नीद उड़ गई है और आप अच्छी नीद आने के लिए गोलियों का भी इस्तमाल करते हैं अगर हाँ तो आप उन गोलियों को खाना बंद कर दीज़े क्योंकि आप आचुका है night birds well night birds आपको सोने में काफी help करते हैं वैसे इसे आप earphone या earbird भी कह सकते हैं लेकिन इसका काम उन सबी से काफी ज्यादा है दोस्तों ये आपकी नीद की quality जानने के लिए पीपीजी मतलब photopletismogram लगा रहता है जो कि एक optical sensor होता है जिसका काम ये है कि आपके skin की सता पर infrared light का यूज करके उसके through blood circulation के changes को measure करना इसके साथी साथ ये आपको अच्छा सा गाना भी सुनाता है बाकि इसे आप अपने smartphone के मदद से Bluetooth से connect कर सकते हैं जो कि एक बार charge करने पर 10 घंटे तक battery backup आराम से देता है Lumary दोस्तों torch और emergency LED lights तो आप लोगने बहुत से देखे होंगे लेकिन ये light सबसे कमाल की है जो कि आपके सारे requirements को फूरी कर देगी देखो दोस्तों normal LED lights में दो तरह की आपको problem देखने को मिलती है एक तो उसे carry करना काफी मुश्किल भरा होता है और उसकी quality भी उतीनी अच्छी नहीं होती लेकिन इस Lumary में ऐसा नहीं है दोस्तों इसको आप चाहे जैसा मोड सकते हो क्योंकि ये काफी ज्यादा flexible है और अगर carry करने की बात करें तो बस एक दम straight chocolate की तरह इसका design है बाग इसके working की बात करें तो ये normal USB charger से charge हो जाता है अब चाहे आप इसे laptop से charge करो या normal charger से कोई problem नहीं है दोस्तों और charge होने के बाद ये आपको 15-16 घंटे तक का backup आराम से दे देता है और इसमें touch gesture का भी इस्तेमाल किया गया है जो कि एक दम modern feel कराता है Steel B दोस्तों रेजर तो आप सब लोग use करते ही होंगे बढ़ उसमें common problem ये आती है कि एक बार उसे use करने के बाद जब उसमें पाने लग जाता है तो उसमें धीरे धीरे घस्ट भी लगने लग जाती है जिसे use करने से आपको छोड़ भी आ सकती है भाई अब करें क्या अब आपके पास एक option है कि blade निकाल के फैंक दो तो फिर इससे बचने के लिए मेरे पास एक must suck gadget है ये है steel B ये आपके razor blades को rust लगने और उन्हें खराब होने से बचाता है बस अगली बार से जब भी आपको shave करना है तो अपने razor blades को इसमें रखना मत भूलेगा इसका design एकदम razor blades के size का ही है जिसमें हर तरह के blades आसानी से fit हो जाते है sniper watch दोस्तों अब घड़ी आ गए है हमारे आखरी gadget की एंड एक कुछ और नहीं बल्कि एक खुब सुरत सी stylish घड़ी है यानि की watch गाइस अगर आप लोगों के पास एक अच्छा phone है अच्छा ये bird है लेकिन ये वाली watch नहीं है तो फिर क्या ही फाइदा क्योंकि इसके features को देख आप हो जाएंगे हैरान वेल इसके features की बात करें तो इसमें stainless steel का use किया गया है जो कि काफी ज्यादा strong और durable होता है इसमें आपको water resistant भी मिलता है यानि आप इसे पहन कर नहाओ या फिर बाइश में भीग जाओ कोई problem नहीं होने वाली है दोस्तों और इसमें day and date का भी option है जो कि इसके features को और भी ज्यादा boost करता है बागे guys जिसे साब से इसे customize किया गया है वो ला जवाब है और हाँ guys इसमें आपको एक lighter का attachment भी देखने को मिलता है जिसे कि आप जब चाहे उससे आग निकाल सकते हो वाव वेल तो guys आज की वीडियो यहीं पर खत्म होती है तो अगर आपको एक वीडियो पसंद आई हो तो इसे like and share करना बिलकुल ना भूलें और हमें comment करके बताएं कि अगली वीडियो में आपको किस तरह के gadget चाहिए और हाँ channel को subscribe करना तो बिलकुल ना भूलें वेल तो फिर वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आपका शुक्रिया मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए good bye